नमस्कार दोस्तों हम बनाने वाले हैं सूट का बाजु जो डिजाइन वाला बनेगा आप इस बाजु को सूट में या ब्लाउज में किसी में भी लगा सकते हैं यह बहुत ही सुन्दर दिखता है और इसे बनाना बहुत ही आसान है दोस्तों इसके लिए मैंने अपना सूट कटिंग किया और उसका बाजू कटा है मेरे बाजू की पूरी चोड़ाई 11 इंच है और लंबाई 5 इंच है जिसमें से मैंने लगबग 1.5 इंच कपड़े अंदर तुरपाई के लिए छोड़ रखा है इसके बाजू की लंबाई मेरे पूरे 5 इंच है जिस 5 इंच में से आधा आधा इंच सिलाई में जाएगा उसके बाद मेरा बाजू बनके 4 इंच का तयार होगा दोस्तों इसमें मैंने ये मेरा बाजू ये मैंने कट किया था डिजाइन बनाने के लिए हम यह उपर से यहां 1.5 इंच पे निशान लगाया और यहां से यह 3 इंच पे निशान लगाया अब इस निशान को ऐसे मिलाते हुए गुलाई में लेते हुए मैंने कट करके इस कपड़े को निकाल लिया अब मैं जो डिजाइन बनाऊंगी उसको यहीं पर लगायेंगे हम, इसके लिए मेरे सूट का कफड़ा है,मीब इस फूल बना हुआ है यह मैं । इसमें से मैं डिजाइन कट करूंगी, इसके लिए मैंने यह वित बाद इन्च का कफड़ा धिया हूं, इसके लिए मैंने यह पूरा प्कुर साथ इtered दिन पाद़ेकी उपर मैंने यहां निशान लगाया अब इसको ऐसे सीधी लाइन खीच लिया अब मैं कि आपकर से देड़ इंच पे निशान लगाऊंगोंगी नीचे तक.- इन दोनों निशान others are क cuts किह जेकी और ले आएंगे ए से इसे इअधर ऒए और ये ज़ी न 돼 प्लेट बाजु कटकी हूं इस पर पत्टी लगा के और इसको अंदर की तरफ करके कपड़े को और इस डिजाइन के ऊपर रखके करूंगे इस पर पट्टी लगा सकते हैं और पट्टी लगा सकते हैं अनको ऑनको अच्छे से बैट सके अब हम इसको ये अंदर अच्छे से मूडते हुए अपने डिजाइन के उपर रखके इस पर सिलाई लगाएंगे दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इस कपड़े को इस डिजाइन के उपर रखा और यहां से ये पूरा सिलाई चला दिया अब हम ये जो इक्स्ट्रा कपड़े हैं इनको काटके निकाल लेंगे और हमारा बाजु बनके तयार है आप देख सकते हैं दोस्तों ये कितना बढ़िया डिजाइन बनके तयार हुआ है और पूरा ये बराबर है आपको दिखाते हूं देखिए दोस्तों ये हमारा बाजू किता बढ़िया बनगे तयार हुआ है अब मैं बस इस पर तुर्पाई लगाऊंगी और अपने सूप में लगा जूँगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें थेंक यू करें